नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मम्मी पापा वोट दो अभियान में 17 लाख स्कूली बच्चे हुए शामिल। विधानसभा चुनाव 2024 में राज्य के मतदाताओं को मतदान करने के लिए जागरूक करने व विद्यार्थियों के ज्ञानवर्धन के उद्देश्य से मम्मी पापा वोट दो अभियान चलाया गया। सोमवार को इस अभियान में पूरे राज्य के 18,570 स्कूलों में सत्रह लाख छः हजार एक सौ बयासी बच्चों ने भाग लिया है। बता दें, स्कूली बच्चों द्वारा अपने अभिभावकों को की गई अपील निश्चित रूप से लोगों को अपने मताधिकार का प्रयोग के लिए प्रेरित करेगी। बता दें कि मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी एवं शिक्षा विभाग के समन्वय के साथ अभियान चलाया गया। अभियान के तहत स्कूली बच्चों ने पूर्वाह्न 11 से 12 के बीच अपने माता-पिता अभिभावकों को अनिवार्य मतदान के अनुरोध के साथ पत्र लिखकर भावुक अपील की है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कहा है कि बच्चों द्वारा भावनात्मक पत्र लिखकर आज पूरे राज्य के अभिभावकों को मतदान के लिए प्रेरित करने का कार्य किया गया। इसके लिए बच्चों की जितनी तारीफ की जाए वह कम है। बच्चों ने आज अपने माता-पिता को अपने संवैधानिक दायित्व की याद दिलाते हुए साबित किया है कि भविष्य में वे अपने लोकतंत्र को और मजबूत करेंगे। सीएम हेमंत ने कहा, झारखंड में 200 यूनिट फ्री बिजली और महिलाओं को दिया सम्मान। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि उनकी सरकार आम जनता के लिए काम कर रही है। सरकार लोगों को 200 यूनिट फ्री बिजली दे रही है। वहीं बकाया बिजली बिल भी माफ कर दिया। लोगों को मुफ्त बिजली मिल रही है। वहीं मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना लाकर महिलाओं को सम्मान दिया है, उन्हें आत्मनिर्भर बनाया है। गोड्डा से इंडिया गठबंधन समर्थित राजद प्रत्याशी संजय यादव के नामांकन में भाग लेने आए Hemant Soren सोमवार को सिकटिया स्थित आईटीआई कॉलेज मैदान में सभा को संबोधित कर रहे थे। मौके पर बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव भी उपस्थित थे। सीएम ने सभा में उपस्थित महिलाओं से कहा है कि हमारी सरकार ने आपके सम्मान का ख्याल रखा है और मैया सम्मान योजना के तहत आपके खाते में हर महीने एक हजार रुपये भेजी जा रही है। पूछा है कि सभी को पैसा मिल रहा है या नहीं, इस पर महिलाओं ने हाथ उठाकर सहमति जताई। Hemant Soren ने कहा है कि अगले महीने से अब यह राशि दो हजार रुपये हो जाएगी। पारा शिक्षकों के वेतन और समायोजन पर सरकार कुछ नहीं किया, बाबूलाल मरांडी। बाबूलाल मरांडी ने सोमवार को गिरिडीह जिले की धनवार विधानसभा सीट से प्रत्याशी के तौर पर नामांकन पत्र दाखिल किया है। नामांकन दाखिल करने के बाद कहा है कि कांग्रेस के सरकार में गाँव से आने जाने के लिए कोई साधन नहीं था। कांग्रेस पार्टी ने 60 साल तक देश में राज की, लेकिन कभी भी गाँव की उन्होंने चिंता नहीं की। गठबंधन सरकार और सीएम Hemant Soren से मेरे द्वारा अपील की गई थी कि जो para teacher हैं उन्हें टेट पास किया है उन सब का आप समायोजन कर दीजिए। हमने कहा था कि जो टेट पास नहीं है उनकी वेतन वृद्धि कर दीजिए, लेकिन उन्होंने कुछ भी नहीं किया। उन्होंने कहा कि बीजेपी के नेतृत्व में सरकार बनी थी तब पारा शिक्षकों की भी बहाली भाजपा सरकार ने ही कराई थी। अगर राज्य में भाजपा की सरकार बनेगी तो उनके वेतन में वृद्धि की जाएगी। साथ ही जनता से भाजपा के पंच प्रण का संकल्प पूरा करने की बात कही है।
भाजपा सरकार बनेगी तो gogo didi yojana को पहले कैबिनेट में लागू की जाएगी। योजना के तहत महीने की ग्यारह तारीख को मां बहनों के खाते में इक्कीस सौ रुपये डाली जाएगी। वहीं झारखंडियों को पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर दिया जाएगा। साल में पर्व के अवसर पर दो गैस सिलेंडर मुफ्त में मिलेगा। साथ ही बीए और एमए पास कर रोजगार के लिए इधर उधर भटकने वाले बच्चों को दो हजार रुपये दो साल तक दिया जाएगा ताकि वह अपने पैरों पर खड़ा हो सके और अपने माँ बाप पर दो साल तक बोझ नहीं बन सके। सीएम हेमंत के प्रस्तावक मंडल मुर्मू ने निशिकांत दुबे से की मुलाकात। झारखंड की चुनावी जंग में एक नया मोड़ आ गया है। बरहेट से झामुमो प्रत्याशी और सीएम Hemant Soren के नामांकन का प्रस्ताव रखने वाले सिद्धू कान्हू के वंशज मंडल मुर्मू ने झारखंड की राजनीति गरमा दी है। सीएम के प्रस्तावक बने मंडल बीजेपी के संपर्क में है। रविवार सुबह आठ बजे उन्होंने देवघर में गोड्डा सांसद से मुलाकात की है। निशिकांत दुबे ने मुलाकात की और भाजपा के शीर्ष नेतृत्व से मिलकर अपने विचार साझा करने की इच्छा जताई है। इसके बाद मंडल मुर्मू रोड होते हुए रांची के लिए रवाना हो गए। रांची जाने के क्रम में पुलिस ने डुमरी में मंडल मुर्मू की कार रोकी और उनसे काफ़ी देर तक पूछताछ भी की है। इसकी जानकारी मिलते ही भाजपा ने अधिकारियों से शिकायत की। इसके बाद गिरिडीह पुलिस ने मंडल को रिहा कर दिया। हालाँकि सुरक्षा कारणों से मंडल मुर्मू को देर रात तक पास के थाने में ही रखा गया। साहिबगंज पुलिस के आने के बाद उसे भोगनाडीह भेजा गया। सीता सोरेन बोली, पति नहीं तो क्या मुझे अपमानित किया जाएगा। जामताड़ा से भाजपा की प्रत्याशी सीता सोरेन ने रविवार को जामताड़ा में मीडिया के सामने रोते हुए मंत्री इरफान अंसारी द्वारा अपमानित किए जाने का मुद्दा उठाया है। सीता सोरेन ने कहा है कि आज मेरे पति नहीं है तो क्या आदिवासी महिला समझ के मुझे अपमानित किया जाएगा। यहाँ के विधायक इरफान अंसारी कभी कहते हैं कि मैं उड़ीसा से आई हूँ, यहाँ क्या कर रही, तो कभी कुछ कहते हैं। यह क्यों नहीं पूछते कि सोनिया गांधी कहाँ से आई है। ऐसा कहते हुए वह फफक फफक कर रोने लगी। वहां उपस्थित आदिवासी महिलाओं ने उन्हें अपने और अपने समाज का साथ देने का दिलासा देकर उन्हें समझाया। बता दें कि इस मामले पर पिछले दो दिनों से झारखंड की राजनीति गरमाई है। सीता सोरेन का आरोप है कि मंत्री इरफान अंसारी ने उनके विरुद्ध अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया है। चुनाव आयोग से भी मामले की शिकायत की गई है। कांग्रेस की बड़ी नेता बोली, सीता सोरेन मामले में कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। अखिल भारतीय महिला कांग्रेस की प्रमुख अलका लांबा को अपनी ही पार्टी के नेता का बयान पसंद नहीं आया है। कांग्रेस नेता ने झारखंड सरकार में मंत्री इरफान अंसारी द्वारा भारतीय जनता पार्टी की नेता सीता सोरेन के खिलाफ कथित तौर पर अपमानजनक टिप्पणी किए जाने की सोमवार को निंदा की और कानूनी कार्रवाई की मांग की है। अलका लांबा ने कहा है कि महिला विरोधी अपराधों को लेकर कांग्रेस की सरकार में सख्त कानून बने हैं और अपराध को अपराध के नजरिए से ही देखा जाना चाहिए। अंसारी की टिप्पणी के बारे में पूछे जाने पर अलका लांबा ने संवाददाताओं से कहा, पार्टी के भीतर का आदमी हो या बाहर का आदमी हो, अपराध को अपराध के नजरिए से ही देखा जाना चाहिए। अगर आपने मौखिक रूप से कुछ कहा है, शारीरिक रूप से नुकसान पहुंचाया है, हर तरीके का कानून निर्भया की घटना के बाद कांग्रेस की सरकार में बने हैं।
चुनाव आयोग ने माना Hemant Soren के प्रस्तावक को गिरिडीह में रोकना गलत। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कहा है कि मुख्यमंत्री सह बरहेट विधानसभा क्षेत्र के Jharkhand मुक्ति मोर्चा प्रत्याशी Hemant Soren के प्रस्तावक मंडल मुर्मू सहित अन्य लोगों का गिरिडीह जिले के डुमरी में रोककर थाने ले जाने के मामला में पुलिस अधिकारियों से लापरवाही हुई है। उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल के आयुक्त पवन कुमार की रिपोर्ट पर इसकी जानकारी चुनाव आयोग को दे दी गई है। अब आयोग के निर्देश पर संबंधित जिम्मेदार अधिकारियों के विरुद्ध कार्रवाई होगी। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने कहा है कि इस मामले में उत्तरी छोटा नागपुर के आयुक्त से रिपोर्ट मांगी गई थी। रिपोर्ट में इस बात की पुष्टि हुई है कि वाहन को रोककर जांच पड़ताल करने के क्रम में वीडियोग्राफी नहीं की गई। आयोग का स्पष्ट निर्देश है कि पारदर्शिता के लिए चुनाव के दौरान किसी भी वाहन को रोककर जांच करने की प्रक्रिया की वीडियोग्राफी की जाएगी। इस मामले में ऐसा नहीं हुआ है। इरफान और आलमगीर से हिसाब बराबर करने में नहीं लगेगा समय हिमंता। असम के सीएम सह Jharkhand बीजेपी के चुनाव सह प्रभारी हिमंता बिस्वा शर्मा सोमवार को शिकारीपाड़ा से परितोष सोरेन, जरमुंडी से देवेंद्र जामा से सुरेंद्र मुर्मू और दुमका से सुनील सोरेन के नामांकन में शामिल हुए और नामांकन जनसभा को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि इरफान अंसारी ने सीता सोरेन के खिलाफ अभद्र टिप्पणी की। सीएम को उन्हें घसीट कर जेल भेजना चाहिए था। वहीं आलमगीर आलम के पास से अवैध करोड़ रुपए बरामद किए गए। इसके बावजूद उनकी पत्नी को टिकट दिया गया। उनके खिलाफ जो कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए थी वह नहीं हुई। अगर मुझे जिम्मेदारी मिली तो इरफान और आलमगीर आलम से हिसाब बराबर करने में एक घंटा भी नहीं लगता, एक घंटा में हिसाब बराबर कर देता। झामुमो सरकार बनी तो Mahilaon ko एक लाख देंगे सीएम हेमंत। राज्य के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने सोमवार को गेबी हाई स्कूल के मैदान में डुमरी विधानसभा क्षेत्र से झामुमो प्रत्याशी मंत्री बेबी देवी की नामांकन सभा को संबोधित करते हुए कहा है कि राज्य में हमारी सरकार बनी तो प्रत्येक महिलाओं को प्रति वर्ष एक एक लाख रुपए दिए जाएंगे। इसका पहला कदम दिसंबर माह से शुरू होगा, जब मैया सम्मान योजना की राशि बढ़कर प्रत्येक महिलाओं के खाते में ढाई ढाई हजार रुपये दिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि झामुमो आज तक न तो किसी के सामने झुकी है और न ही झुकेगी। हमें जब भाजपा जैसी पार्टी के समक्ष नहीं झुके तो इस चुनाव में खड़े इन पार्टियों के सामने क्या झुकेंगे। उन्होंने कहा है कि ऐसे तो हम कई बार आपसे वोट मांगने आए हैं, लेकिन इस बार हम आपसे अधिकार के साथ वोट मांग रहे हैं। इन पाँच वर्षों में हमारी सरकार के लिए चुनौतीपूर्ण रहा। जब हमने सरकार बनाई थी उस समय कैसे दिखते थे और आज हम कैसे दिख रहे हैं। उन्होंने कहा है कि कोरोना जैसी महामारी की चुनौतियों से राज्य की जनता को हमने बाहर निकाला। इस दौरान हमने दो दो मंत्री तक खोए हुए हैं। इंडिया गठबंधन को राज्य के विकास की चिंता नहीं, बाबूलाल मरांडी। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने सोमवार को खोरी महुआ अनुमंडल पदाधिकारी के समक्ष नामांकन पर्चा दाखिल किया है। इस क्रम में गांव मोड़ डोरांडा में चुनावी सभा हुई। सभा को संबोधित करते हुए श्री मरांडी ने कहा है कि यहां हजारों की संख्या में पहुंची जनता का उत्साह ने बता दिया है कि जीत में कोई संशय नहीं, लेकिन इस जीत को बड़ा बनाना है।
रिकॉर्ड बनाना है। उन्होंने कहा है कि हम आपके नेता नहीं बल्कि यहाँ का बेटा हूँ, इसलिए चुनाव आपको ही लड़ना है। उन्होंने झामुमो कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा है कि इस गठबंधन ने कभी इस क्षेत्र के विकास की चिंता नहीं की। Jharkhand अलग राज्य बना तो हमारी भाजपा की सरकार ने इसे तीसरी से दूसरे दुनिया बनाया। हर गांव को सड़क और नदी नालों में पुल पुलिया से जोड़ा ताकि जो तकलीफ हमने झेली उसे आने वाली पीढ़ी को न झेलनी पड़े। चंपई सोरेन ने कहा, आदिवासी धर्मगुरु एकजुट हों। मधुबन मेला मैदान में सोमवार को मांझी परगना महासम्मेलन हुआ। बतौर मुख्य अतिथि Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन उपस्थित हुए। यह कार्यक्रम पूरी तरह से सामाजिक था। इसके कारण पूर्व मुख्यमंत्री ने केवल संताली भाषा में ही अपना भाषण दिया है। यह पूरा भाषण संताल समाज को जागरूक करने से संबंधित था। महासम्मेलन में पीराटांड, डुमरी सहित अन्य क्षेत्र के संताल समाज के धर्मगुरु पहुंचे थे। श्री सोरेन ने कहा है कि भारत गुलामी के समय जो स्थिति थी वह स्थिति आज बन गई है। हमारे धार्मिक स्थलों पर प्रशासन जाने से पाबंदी लगा रहा है। आज भी Jharkhand में बाहरियों का कब्जा है और बाहर के लोग ही Jharkhand चला रहे हैं। यही वजह है कि न ही हमारा धर्म सुरक्षित है और न ही समाज। उन्होंने Jharkhand के आदिवासियों के साथ हो रहे अन्याय पर जमकर भड़ास निकाली और दुख भी प्रकट किया। कहा है कि वह चुनाव के बाद फिर यहाँ मिलने आएंगे और उनका अधिकार को दिलाकर रहेंगे। जयराम महतो ने कहा, यह चुनाव झारखंडी अस्मिता का है। बेरमो सीट के लिए नामांकन पत्र दाखिल करने के बाद Jharkhand लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष जयराम महतो ने तेनुघाट में चुनावी सभा को संबोधित करते हुए कहा है कि Jharkhand अलग राज्य बनने के लिए कई लोगों ने शहादत दी है। यह चुनाव झारखंडी अस्मिता और स्वाभिमान का है। मतदाता इस बार Jharkhand विरोधी लोगों को सबक सिखाएगी। कहा है कि यहाँ के युवाओं और अन्य लोगों की महत्वाकांक्षा को पूरी करना है। विस्थापितों और वर्षों से उत्पीड़न के शिकार लोगों को न्याय दिलाते हुए उनकी आवाज़ बुलंद करूंगा। बेरमो में सामाजिक न्याय और समाजवाद स्थापित करना है। क्षेत्र की जनता मेरे साथ है, भारी मतों से जीत होगी। उन्होंने कहा है कि Jharkhand राज्य का गठन तो हो गया, लेकिन झारखंडी जनता अभी भी उपेक्षित है। टाटानगर रेलवे स्टेशन पर बैग से मिले 1.57 करोड़ के आभूषण। जमशेदपुर टाटानगर रेलवे स्टेशन से रविवार को पकड़ाए युवक के पास से एक करोड़ संतावन लाख उनासी हज़ार छः सौ चौदह रुपये का सोना, चांदी, प्लेटिनम और हीरा बरामद किया गया है। वह युवक जमशेदपुर के ही जुगसलाई के गौशाला नाला रोड के राजकुमारी अपार्टमेंट के पीछे का रहने वाला है। उससे पहले आरपीएफ ने पूछताछ की, उसके बाद चुनाव पदाधिकारी ने उससे पूछताछ की है। जमशेदपुर जिला प्रशासन चुनाव के एंगल से मामले में जांच कर रही है। जांच के लिए आयकर विभाग की टीम भी पहुंची है।
लोहरदगा में बड़ा हादसा, डूबे तीन छात्रों का नहीं मिल रहा सुराग। लोहरदगा जिले के सेन्हा थाना क्षेत्र के नंदगांव पिकनिक स्थल स्थित नंदलाल फर्मा के पास विद्या मंदिर प्लस टू की ग्यारहवीं कक्षा के चार छात्रा घूमने पहुंचे। उसी दौरान नहाने के लिए वे कोयल नदी गए। नहाने के दौरान गहरे पानी में जाने से तीन बच्चे डूब गए। घटना की सूचना पर प्रखंड प्रशासन और जिला प्रशासन के निर्देश पर स्थानीय गोताखोर द्वारा खोजबीन की जा रही है। अब तक किसी का सुराग नहीं मिला है। म्यूचुअल फंड में पैसा जमा करने में झारखंड के लोग आगे। म्यूचुअल फंड में निवेश के प्रति लोगों की दिलचस्पी तेजी से बढ़ रही है। इसका एकमात्र कारण हाईएस्ट रिटर्न मिलना है। बैंक और डाकघर की बचत योजनाओं और फिक्स्ड डिपॉजिट से कहीं अधिक म्यूचुअल फंड में निवेश करने पर लोगों को रिटर्न मिलता है। इसी का नतीजा है कि झारखंड के लोगों ने म्यूचुअल फंड में धकाधक पैसा जमा कराया है। म्यूचुअल फंड के मामले में झारखंड ने अपने पड़ोसी बिहार, उड़ीसा और छत्तीसगढ़ को भी पीछे छोड़ दिया है। निवेशकों के जोर पर झारखंड में करीब चौहत्तर हज़ार छः सौ रुपये करोड़ का म्यूचुअल फंड बाजार खड़ा हो गया है। मज़ेदार बात यह है कि सिर्फ चार महीने में ही झारखंड के म्यूचुअल फंड बाजार में करीब बारह हज़ार तीन सौ करोड़ की बढ़ोतरी हुई है। धन्यवाद।